अलो क्लास फिफ स्टूरेशन असलाव अलेकूं तो बच्छों हम पढ़ रहे थे डिजर्ट के बारे में चप्टर नमबर सेवन डिजर्ट के बारे में डिजर्ट के से जो पहले वाले लेक्चर में हमने पढ़ा विजिटेशन के बारे में तो डिजर्ट में विजिटेशन ज जो है वो कम होता है और ज्यादा तर वहां पे कांटेदार प्रांज जह है वो उकता है तो हम देखेंगे आज हम देखें ये wildlife की बारे में desert are among the most unfriendly environment for the animal life तो यहां पे desert जो है animal life के लिए अच्छा environment नहीं है unfriendly environment है the scorching daylight hours do not see much activity but a few animal like desert move at high speed across the burning sand hunting for insects तो यहां पे day time पे कोई activity नहीं होता है वहां पे कोई activity day time क्योंकि day जो है वो ज्यादा hot होने के वज़े से इतना से ज्यादा animal जो हो बाहर नहीं निकलता है उसमें से कुछ ऐसे animals जो की तेज चलता है जैसे कि like lizard जो है वो high speed पे चलता है उस burning sand के ओपर high speed पे हंटिंग करने के लिए इंसर्ट को मारने के लिए with night fall the desert comes alive जब रात हो जाती है तो desert जो है वो जिन्दा हो जाता है जिन्दा means वहां पे activity जो है वो ज्यादा होता है like spider, centipeds and scorpions scroll out from the hole or form under the stone तो यहां पे कुछ ऐसे जानवर्स होते हैं जो दिन को नहीं निकलते हैं रात को निकलते हैं spider, centipeds and scorpions जो है वो अपने hole से या पथर के नीचे से वो रात को निकलता है you can find grasshopper, mice and kangaroo rate of American desert are the spiny mice, garbles and the jarbos of Africa यह सारे animals जो है आपको रात को नजर आएगा यह सारे animals रात को निकल के क्या करता है शिकार करता है दिन में ज्यादा animals जो है वो शिकार करने के लिए नहीं निकलता है कुछ few animals निकलते हैं जो की तेज़ speed से चलता है तो since water is so scare, most desert animals get their water from food they eat like moist plant seed or blood of and body tissue of their prey तो यहां पे desert में पानी मैंने पहले बोला desert में पानी जो है उसकी scarcity होती है, कम होती है, कमी होती है तो यहां पे पानी के कमी के वज़े से जो animals वहां पे water को लेते हैं तो वो water जो है कहां से लेता है वो पानी तो actually कम है वहां पे तो water जो है कहां से, food से, खाने से लेता है, पानी खाने से लेता है जिसे की moist plant होता है वो उसको खाते हैं या seeds को खाते हैं या किसी दूसरे जानवर के blood को पीते हैं या body tissue को खाते हैं जो आप ते शिकार के जो body tissue होता है blood होता है उन से वो क्या करता है पानी एबसर्ब करता है but they must carefully conserve the little water they obtain in this way so desert animal prevent water living their bodies in many different ways तो उनको पानी जो है वो कम मिलता है little water, little water means जैसे कि वो खाने में से जैसे कि man like plant में जो पानी होता है, seers में जो पानी होता है blood में जो होता है, animal tissue में होता है इन सारे चीज़ों को पानी जब उनको कम मिलता है कम मिलने के वज़े से वो इहतियात करता है इसको conserve बचा के रखता है, इस पानी को बचा के रखता है इसलिए वहाँ पे animals जो है वो उनके अलग-अलग features होते हैं different अलग-अलग bodies जो बना की होता है या अलग-अलग features होते हैं जैसे कि some like kangaroo rats and lizards live in burrow which do not go to hot to cold inside तो यहाँ पे कुछ end say january होते हैं जैसे कि kangaroo rats जो या lizard जो है वो burrows में रहते हैं और वहाँ पे which do not get to hot or cold inside वहाँ पे उस burrow में या उस hole में जो है ज्यादा गर्मी नहीं होता है वहाँ पे cold होता है अंदर जो है ठंडा होता है इस animals stay in burrow during the hot day and energy emerge at the night to feed यह ऐसे जानवर्स जो है वो दिन को कहां पे रहते हैं उसी भरोस में या होल्स में रहते हैं और रात को वो बहार निकल के क्या करता है शिकार करता है अदर अनिमल है बोडी डिजाइन to save और कुछ ऐसे जानवर्स है जिसके बोडी को ऐसे डिजाइन किया गया है जिससे water जो है वो save कर सकता है स्कॉर्पियों और वुल्फ स्पाइडर है थिक होता है मोटा होता है जिसके वज़े से वहां पे वाटर एवपरेशन जो है वो नहीं होता है birds like road runners, ostrich are the sum of the birds found in the desert कुछ ऐसे birds होते हैं जो deserts में पाया जाता है camels are the most important means of transport in desert और called the ship of the desert ये camel की बारे में तावलोंने पहले भी छोटे classes में भी पढ़ा होगा camel को जो है ship of the desert कहा जाता है क्यों कहा जाता है the camel has number of adaptation in the desert life, its body temperature rise and fall with their temperature so the camel does not lose water through sweat तो यहां पे उसके body को ऐसे बनाए गई है जिससे वो उस desert में आपने आपको adapt कर सकता है तो उसका जो body temperature जो है वो rise होता है और falls होता है air temperature के साथ जिसके वज़े से water जो है कम हो, loose होता है पर सीना जो है उसको कम आ जाता है it can drink large amount of water at one time and then go without drinking for many days यह जो है it can drink a lot यह जो है एक ही time पे बहुत सारे पानी जो है वो पी सकता है और बिना पानी के कुछ दिन जो है वो जिन्दा रह सकते है the camel store the food and fat into its hum तो यह camel जो है पानी, food को और fats को वो अपने hum पे hum जो है उसमें क्या करता है, store करता है जैसे कि यह है camel camel का यह वाला portion जो हम कहा जाता है जिसमें वो fats और foods को क्या करता है, store करके रखता है this store fat or broken down in energy is required यह fat जो है, store जो है, cup break हो जाता है जब उसको energy के जरूरत होता है उस time यहां से वो क्या करता है, हम से जो है वहां से food को निकाल के energy को यह करता है, use करता है the long leg and the paddle feet help camel walk in the sand यहां पे, यहां पे, यह केमन का जो है, body ऐसे structure किया गया है जिससे वो desert में आपने आपको survive कर सकता है तो यहां पे उसका जो है, long leg को ऐसे बनाई गई है long leg जो है, जिससे वो वहां पे, sand में जो है, वो चल सकता है long leg also the long eyelashes and the nostril that can be close help them to protect their eyes and nose to from the sandstorm तो उसके eyelashes and the nostrils, जो है, long, long, जो को close करने के लिए, अपने आँख और नाख को प्राटक्ट करने के लिए कि से? sandstorms, जो वहाँ पर sandstorms चलता है उससे अपने आग और आंग को protect करने के लिए उसके eyelashes और nostrils जो है वो क्या होता है long होता है the strong jaws and the thick lips help the camel to eat the thorny plants उसका जो jaws or lips जो है, वो मोटा होने की वज़े, strong होने की वज़े से, या thick lips जो होने की वज़े से वो जो थ्रौनी प्लांट जो कांटेदार प्लांट होता है वो उसको इजिली चौप कर सकता है, इट कर सकता है, खा सकता है उसको The other animals that are found in the desert और भी बहुत सारे camels की बगिर और भी बहुत सारे वहाँ पे जानवर्स होते हैं जैसे की फेनेक्स फॉक्स, हैनास, हैटगे हॉक्स, स्कॉर्पियों, रेटल स्नेक, अडेक्स, औरेक्स, अन्दा होन लीजर्ड जो है यह ऐसे जानवर्स है जो की कहां पे पाया जाता है, डिजर्ट में पाया जाता है जैसे जानवर्स जब रात हो जाती है, उस टाइम वो क्या करता है इसलिए मैंने सो जाता है और आपने एनर्जी को क्या करता है, सेव करता है वो सुबा सवेरे उठता है तो बास में दूब खाना, और जो सूरज निकलता है उस टाइम पे वो दूब खाने के लिए वो बाहर निकलता है यह हुआ आपका वाइड लाइफ इन दी डिजर्ट तो आपको घर पे थोड़ा सा आपको अपने आप स्टाडी करनी है तो नेक्स्ट पे हम दूसरा लेक्चर जो है हम नेक्स्ट लेक्ट यह करेंगे ना कल करेंगे ए हुमन लाइफ जो है वो हम नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे तब तक के लिए थैंक्यू, خुदा हाफिज, टेक कियर